नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। चुनावी चौसर पर 24 की सत्ता के लिए सारी चालें चली गई। विरोधियों के चक्रव्यूह को चकनाचूर करने के लिए साम दाम दंड भेद हर पैंतरा अपनाया गया। मतदाता को लुभाने, डराने, भरमाने, बरगलाने का आरोप भी लगा। एक खेमे के भविष्य के सुनहरे सपने को दूसरे खेमे ने सब्जबाग करार दिया। कस्में खाई गई, वादे किए गए, लेकिन इसके बावजूद मतदाता का मूड भांपना, हवा का रुख आंकना मुश्किल रहा। ऐसे में सवाल तो पूछेंगे कि कयामत की रात जनता किसके साथ? पहले देखिए क्या हुआ। 40, देश में 400 पार,
400 पार एनडीए और बिहार में 40 की 40।
2024 में भी 2019 जैसे नतीजे।
जो असल लू था अब समाप्त हो गया है। अब तो परिणाम का लू होगा, अब अंतिम चरण कल हो जाएगा। और एक बार भारतीय जनता पार्टी एनडीए अलायंस बिहार में 40 सीटें पर सीटों पर स्वीप करेगी और देश में नरेंद्र मोदी का सरकार बनेगा।
सियासी जंग में किसकी होगी जीत?
दस वर्षों के कार्यकाल से आजिज आ चुकी है, नाखुश है, तो जनता निश्चित रूप से सरकार के खिलाफ आक्रोश का प्रकटीकरण वोट की चोट से करेंगे।
कयामत की रात जनता किसके साथ? सवाल तो पूछेंगे। चलिए, सवाल बड़ा है कि आखिर मतदाता किसी दल के पार्टी प्रत्याशी के साथ किस आधार पर आ रहे हैं और इसका कैसे आकलन कर रहे हैं तमाम दल, इसकी जानकारी हम लेंगे। हमारे साथ इसका जवाब देने के लिए कुछ मेहमान मौजूद हैं, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ आरजेडी की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए मधु मंजरी जी हैं, सीपीआई एमएल की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए कमलेश शर्मा जी हैं और बीजेपी की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए प्रभात मालाकार जी हैं। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो प्रभात जी आपसे शुरू करते हैं, किस आधार पर यह कहा जा रहा है 400 पार बिहार में 40 की 40?
देखिए, अभी तक के इतिहास में दस वर्षों में जितना काम हुआ और देश को एक ऐसे प्रधानमंत्री मिले जिन्होंने ग्यारहवीं अर्थव्यवस्था से देश को पांचवी अर्थव्यवस्था पर ले आए और बहुत जल्दी हम तीसरी अर्थव्यवस्था पर आएंगे। तो एक तरफ तो उन्होंने 500 वर्षों के इंतजार, जो हिंदू आस्था का प्रतीक राम मंदिर, इन्हीं के कार्यकाल में हम लोग देख रहे हैं। तीन सौ सतासी मेडिकल कॉलेज 2014 के पहले से 714 मेडिकल कॉलेज हो गए, छः एम्स से 24 एम्स हो गए। तो कहीं ना कहीं से देश की जनता मोदी के पर पूरा अपना विश्वास जता रही है और हम सब बिहार की 40 की 40 सीटें, बिहार की जहाँ तक बात रही, कभी बिहार का बजट साठ हज़ार करोड़ हुआ करता था, आज आज दो लाख चौहत्तर हज़ार करोड़ बिहार का बजट हो रहा है और उसमें केंद्र सरकार और मोदी जी के द्वारा 80 प्रतिशत योगदान दिया जा रहा है। आज बिहार में मोदी जी ने जब सौ स्मार्ट सिटी की कल्पना की तो उसमें तीन स्मार्ट सिटी बिहार को दिया। मोदी जी ने बिहार को वंदे भारत वंदे भारत ट्रेन दिया, मोदी जी ने बिहार को मेट्रो दिया। तो कहीं ना कहीं से मोदी जी के प्रति लोगों की आस्था और मोदी जी के किए गए कार्यों के प्रति जनता अपना पूरा विश्वास जताएगी। जिस प्रकार हम लोग चौदह में एक चौंकाने वाला मेजोरिटी के साथ आए थे, उन्नीस में उससे भी बेहतर, और चौबीस में हम निश्चित तौर पर चार जून को चार सौ पार होंगे और जनता के आकांक्षाओं पे विश्वास विश्वास पे खड़ा उतरने में अभी तक की सबसे बेहतर पार्टी, देश ही नहीं विश्व की सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी लोगों के दिल में जगह बना चुकी है, जिसका परिणाम चार जून को आएगा। और साथ ही साथ कुछ लोगों के जवाब इस तरह के आ रहे हैं जो बड़ा ही हास्यपद है। अब राष्ट्रीय जनता दल की बात देख लीजिए कि जो पार्टी पूरे देश भर में 25 सीटों पर लड़ रही है और बिहार में 23 सीटों पर लड़ रही है, वो 300 सीटों की बात करती है।
हम्म।
तो हम तो 400 पार आ रहे हैं, उनकी 300 सीटें हो सकता है कि उनके नज़र में लोकसभा 700 से ज़्यादा का हो जाए।
चलिए ठीक है प्रभात जी, 400 पार आप भी अकेले नहीं जा रहे हैं। चलिए कमलेश जी के पास चलते हैं। कमलेश जी, मोदी की गारंटी सफल दिख रही है, फेल दिख रही है, किस आधार पर आप ये दावा कर रहे हैं कि आईएनडीआई अलायंस की सरकार?
बिल्कुल, मोदी जी की गारंटी जो 10 सालों में लोगों ने देखा है व्यवहार के रूप में, इसके कारण से हम दावे के साथ कह सकते हैं कि मोदी जी का इस बार जो रफ्ता रफ्ता नज़रबंदी का जादू घटता जाए है, रुख से उनके रफ्ता रफ्ता पर्दा उठता जाए है, पर्दा पूरी तरह से अट चुका है और <clears throat> भावनात्मक मुद्दे पर कोई वोट देने को तैयार नहीं है। आप भावनात्मक मुद्दे की बात कर रहे हैं, आप राम मंदिर की बात कर रहे हैं, कुछ अन्य बातें कर रहे हैं, लेकिन देश की जनता आपसे 10 साल का हिसाब पूछ रही है कि आप जब 2014 में आए थे आपने बड़ी बड़ी बातें की थी। आपने कहा कि हम प्रत्येक यहाँ नागरिकों के खाते में 15 लाख रुपए लाएंगे, जो भ्रष्टाचार का रुपया स्विस बैंक में या अन्य बैंकों में जमा है उसको लाएंगे। दो करोड़ नौजवानों को हम प्रतिवर्ष रोजगार देने का काम करेंगे, महंगाई पर हम रोक लगाएंगे, बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन सिस्टम को हम डेवलप करेंगे ताकि यहाँ पर बड़े पैमाने पर सर्विस सेक्टर में लोगों को काम मिल सके। लेकिन व्यवहार में लोगों ने देखा कि नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने बाद में कहा, जब उनसे प्रश्न किया गया कि आपने जब पंद्रह लाख रुपए की बात की थी, दो करोड़ नौजवानों को रोजगार देने की बात थी, उसका क्या हुआ? तो अमित शाह जी ने कहा कि वो तो एक चुनावी जुमला था। बाद में चल पड़ा जनता के बीच में कि अब तो नरेंद्र मोदी जी और उनकी जो टीम है यह जो कुछ भी बातें कर रही है वो जुमले की बात कर रही है। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, वह यह है कि बिहार को इन लोगों ने, मोदी जी और उनके टीम के लोगों ने समझा क्या है। 26 सीट गुजरात में है, 26 सीट गुजरात में मिल गया भारतीय जनता पार्टी को, बिहार में 40 में से उनचालीस सीट मिल गया भारतीय जनता पार्टी और उसके अलायंस को, यानी टोटल गुजरात के सीट से एक तिहाई ज़्यादा। लेकिन आपने बिहार को क्या दिया? गुजरात को तो आप वाइब्रेंट गुजरात बनाए, सब कुछ गुजरात का, प्रधानमंत्री गुजरात का, गृह मंत्री गुजरात का, आरबीआई का हेड गुजरात का, सीबीआई का हेड गुजरात का, ईडी का हेड गुजरात का, सब कुछ गुजरात का। बिहार के हिस्से में क्या आया? बिहार के हिस्से में आया कि यहाँ से बावन लाख लोग, बिहार के लोग जो पलायन करते हैं और उनके जरिए एक लाख अड़तालीस हजार करोड़ रुपया जो प्रतिवर्ष बिहार में आता है, उनके पैसे पर बिहार की इकोनॉमी चलती है। इसलिए जुमले की बात नहीं हो। दूसरी बात हम कहना चाहते हैं कि बावन लाख बिहार के आबादी का एक साइजेबल पॉपुलेशन है। ये कल्पना करिए कि क्या जिस राज्य को आपने विकसित करने का प्रयास किया, जिसने एक तिहाई वोट वोट आपको ज़्यादा एमपी यहाँ से चुनाव जिता करके भेजा, उसको आपने सस्ता श्रम सप्लाई करने वाला जोन बना करके रखा है मोदी जी, ताकि गुजरात के व्यापारियों को, गुजरात के इंडस्ट्रियलिस्ट लोगों को बहुत आसान तरीके से बिहार का सस्ता श्रम मिल सके। और बिहार के लोगों ने देखा है कि कोरोना के काल में किस तरह से बिहार के लोग बदहाली में यहाँ पर लौटे थे, इसलिए बिहार ने इसको भूला नहीं है। आज पूरा हिसाब किताब हम मांग रहे हैं। जब भाजपा वालों से कुछ बात करिए, भैया आप 10 साल से सत्ता में हैं, हिसाब तो जनता के सामने आपको देना है, लेकिन आप तो विपक्ष से सवाल खड़ा करना शुरू कर देते हैं। आप लालू जी की बात करने लगते हैं, बहुत बड़ा की बात बोलने लगते हैं। हमें जानना चाहते हैं कि आज नीतीश कुमार जी जो उनके सहयोगी हैं, 2005 से सत्ता में हैं, बिहार में जितने भी चीनी मिल बंद पड़े हुए हैं उनको खोलने का आपने क्या प्रयास किया? यहाँ कटिहार का जो जूट मिल है, पेपर मिल है, उसको खोलने का आपने क्या प्रयास किया? भागलपुर जहाँ से आप चुनाव जीतते रहे हैं, भागलपुर के वहाँ का जो इंडस्ट्री था, कपड़ा उद्योग का, वो रेशम उद्योग का, उसको आपने विकसित करने का आपने क्या प्रयास किया? बिहार जो पूरा का पूरा एक खेतीहर प्रदेश है, कृषि प्रधान राज्य है, नरेंद्र मोदी जी और उनके टीम के यहाँ पर जो नीतीश कुमार जी हैं, जरा बताएँ कि इस कृषि प्रधान राज्य में क्या आपने नहरों के विकास के लिए एक मीटर भी नया नहर खुदवाया? हाँ, आपने जरूर किया कि 1872 से जो सोन कैनाल है, उस सोन कैनाल को आपने बर्बाद जरूर कर दिया। आज पटना से लेकर के नौबतपुर तक आप चले जाइए, जिस सोन कैनाल में कभी बोट चला करता था, आज वो सोन कैनाल को आपने नाला बना दिया, उसमें आपने पुल खड़ा कर दिया।
लेकिन नीतीश जी तो अलग अलग इलाकों में गंगा का पानी पहुंचा रहे हैं, उसका भी तो श्रेय ले रहे हैं।
किसी भी विकसित राज्य में यह संभव नहीं है।
कमलेश जी, नीतीश कुमार अलग अलग इलाकों में गंगा का पानी पहुंचाने का श्रेय ले रहे हैं, आप कह रहे हैं कैनाल को भी ध्वस्त कर दिया।
गंगा का पानी पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं, ये एक अजीब बात है। आप कह रहे हैं कि गया में पानी पहुंचा रहे हैं, आपको भी जानकारी में है दीपक जी कि कैसे गया वाली परियोजना उनकी फेल हो गई। अब वो बात कर रहे हैं घोड़ा कटोरा से लेकर के तमाम जगहों में पानी पहुंचाने का। जब आप बात भारतीय जनता पार्टी वालों से प्रश्न करिएगा तो कहेंगे कि हमसे आप दो हज़ार सैंतालीस के बारे में बात करिए, आप वर्तमान के बारे में कहिएगा वो दो हज़ार सैंतालीस के बारे में कहेंगे।
हम्म।
दुष्यंत की एक बहुत बढ़िया कविता है कि <clears throat> आ, भूख है तो सब्र कर, रोटी नहीं तो क्या हुआ, आजकल दिल्ली में है जेरे बहस यह मुद्दा। तो आज की जो परेशानी है उस परेशानी पर आप डिस्कशन करने को तैयार नहीं हैं।
चलिए, तो आज की समस्याओं का क्या समाधान हुआ?
और मोदी जी के जो अलायंस के नीतीश कुमार हैं, इनका जो सबसे बड़ा बिहार में महापाप है वो महापाप यह है कि बिहार के शिक्षण संस्थान को आपने नौजवानों के भविष्य के खंडहर के रूप में आपने बदल डाला।
हम्म। चलिए ठीक है, हम आएंगे फिर आपके पास कमलेश जी, प्रभात जी आपका भी जवाब लेंगे।
लेक्चर नहीं है, पढ़ाई नहीं है, इंडस्ट्री नहीं है, खेती का विकास नहीं है, लोग पढ़ने के लिए पलायन कर रहे हैं, लोग रोजगार के लिए पलायन कर रहे हैं।
मधु जी के पास चलते हैं।
आपने बिहार को दिया क्या? इसलिए बिहार की जनता ने मन बना लिया है कि आपको इस बार साफ कर देंगे।
चलिए इस सवाल का हम जवाब लेंगे कमलेश जी। हम जरा मधु जी की प्रतिक्रिया ले लें। मधु जी, करीब ढाई सौ चुनावी सभाएं तेजस्वी यादव ने की है, क्या लगता है उन सभाओं का प्रभाव दिखेगा?
जी बिल्कुल, आप देखिएगा कि इतने मतलब पीठ में दर्द होने के बाद, मतलब चोट लगने के बावजूद भी लगातार आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी जनसभा करते रहे हैं, लोगों के को जोड़ने का काम करते रहे हैं, लोगों से मिलने का काम करते रहे हैं, वन टू वन बात करते रहे हैं, मीडिया से भी वन टू वन उन्होंने बात किया और लगातार बिहार और बिहार की जनता जो है आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी पे भरोसा कर रही है। बिहार के युवाओं जो है आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी पे भरोसा कर रही है। बिहार में कैसे पलायन रुके, कैसे शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त हो, कैसे अस्पताल की व्यवस्था दुरुस्त हो, कैसे यहाँ पे इंडस्ट्री आए, मतलब लगातार तेजस्वी प्रसाद यादव जी काम कर रहे हैं, क्योंकि इनका मुद्दा ही था। बोलते हैं कि जो आज हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी बिहार आते हैं, लेकिन बिहार के बारे में एक भी बात नहीं बोलते। बिहार से वो भाषण देते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं, मंगलसूत्र की बात करते हैं, परिवारवाद की बात करते हैं, लेकिन बिहार का पलायन कैसे रुके इसकी बात नहीं करते हैं, बिहार में शिक्षा व्यवस्था कैसे दुरुस्त हो इसकी बात नहीं करते हैं, बिहार में स्वास्थ्य व्यवस्था कैसे दुरुस्त हो इसकी बात नहीं करते हैं, बिहार के युवाओं को रोजगार कैसे मिले इसकी बात नहीं करते हैं, बिहार को एक्सप्रेसवे से कैसे जोड़ा जाए इसकी बात नहीं करते हैं। मैं पूछती हूँ कि अभी हमारे भाई ने बोला वंदे भारत शुरू किया गया, वंदे भारत अमीरों के लिए है, गरीबों के लिए आपने क्या किया? गरीबों के लिए तो मात्र लालू प्रसाद यादव जी ने गरीब रथ शुरू किया था, जो गरीब आदमी सोच नहीं भी नहीं सकता था कभी एसी बोगी में चढ़ने के लिए, जो आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी ने दिया। तो आप बात कीजिए, सिक्सटी परसेंट आबादी जो है बिहार की गांव में बसती है और गांव के लोग कृषि पर निर्भर करते हैं। आपने अभी पालीगंज की बात किया, पालीगंज के नहर में पानी नहीं है, लोग धान रोपते हैं, गेहूं रोपते हैं, वो सूख जाता है पानी के अभाव में। जो डैम है यहाँ, डैम टूटा पड़ा हुआ, डैम में पानी नहीं है, इसी वजह से नहर में पानी नहीं, तो ये बनाने की जिम्मेवारी किसकी है?
चलिए, तो सवाल कई हैं, समस्याएं कई है, समस्याओं का समाधान भी अपने अपने तरह से सामने रखकर मतदान की अपील की जा रही है। कितना प्रभाव किसका पड़ेगा और जनता किसका साथ देगी, इस चर्चा को हम आगे जारी रखेंगे। सीधे मेहमानों के पास चलते हैं। प्रभात जी, समस्याएं कई है, गारंटी दमदार दी जा रही है, लेकिन समस्याओं का समाधान नहीं तो फिर गारंटी पर भरोसा कैसे?
नहीं नहीं, देश तो आज देख रहा है और खासकर बिहार की जनता देख रही है कि ये लोग जो 200 250 भी दीदी बात कर रही थी, 250 सभाएं की, तो इनको तो ये भी बताना चाहिए ना कि इनके 15 वर्षों के कार्यकाल में सैकड़ों नरसंहार हुए, हजारों किडनैपिंग हुई, हजारों हत्याएं हुई।
इनके साथ दिक्कत यही होता है ना कि जब आज की बात करनी चाहिए, आज की बात करनी चाहिए तो चल जाता है पंद्रह साल, बीस साल से आपके साथ आपकी सरकार है, बीस साल से आपकी सरकार है, दस साल से केंद्र में, आज की बात कीजिए ना।
अब बीच में मैं नहीं बोल रहा था, आपकी बात ऐसे कैसे होगा, मैं आपकी बात सुन रहा था। आज की बात में मैं आता हूँ, आज की आज की बात मैं आता हूँ। दो लाख चौहत्तर, अभी आज का आपको जानकारी होना चाहिए कि बिहार का बजट दो लाख चौहत्तर हजार करोड़ है, तो केंद्र उसमें अस्सी परसेंट केंद्र का योगदान है। नौ उन्नीस सौ नब्बे से लेकर दो हज़ार पाँच तक गंगा नदी पर छः पुल थे, आज सोलह से अधिक पुल हैं और कई प्रस्तावित पुल अभी और बन ही रहे हैं।
कितनी फैक्ट्रियां लगी,
आज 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 25 करोड़ लोग गरीबी रेखा से देश में बाहर आए, तो क्या उसमें बिहार के लोग नहीं हैं?
फैक्ट्री कितनी लगी बताइए ना, बिहार में कितनी फैक्ट्रियां लगी, एक्सप्रेसवे से जोड़ा गया बिहार को, इसकी भी बात बताएंगे।
आज आज बिहार ही ऐसा देश है, राज्य है जिसमें दो एम्स दिए गए। आज बिहार कहीं ना कहीं से मोदी जी, अरे दरभंगा एम्स तो तेजस्वी जी ने क्या घोल मेल किया, स्वास्थ्य मंत्री रह के ये पूरा पूरा बिहार देखता है।
दरभंगा एम्स की बात कर रहे हैं आप। ओ my God, Tejashwi ji के आने से पहले की बात है ये, तेजस्वी जी से आने के, हमारी सरकार आने से पहले अब तेजस्वी जी गोलमोल कर दिए।
आप क्या उस, उसने तो कितना, आज तेजस्वी यादव छः छः मंत्रालय रख के कितनी उन्होंने नौकरियां दी, और तेजस्वी यादव कहते हैं कि मैं एक करोड़ नौकरी दूंगा, और जो पार्टी पूरे देश में 25 सीटों पर चुनाव लड़ रही है वो कहती है एक करोड़ नौकरी देंगे, और राहुल गांधी जो देश में 300 सीट पर लगभग चुनाव लड़ रहे हैं वो कहते हैं 30 लाख चुनाव नौकरियां देंगे।
इसको दिग्भ्रमित ना किया करे। तीस लाख जो रिक्त पद है उसको सबसे पहले भरा जाएगा, तीस लाख जो रिक्त पद है उसको पहले भरा जाएगा।
तो पहले यह बता दे कि कौन कितना नौकरी देगा, कौन कितना केवाला लिखाएगा। अभी लालू जी की बात हो रही थी, लालू यादव जी जब मुख्यमंत्री थे तो क्या किया, जानवरों का चारा खा गए, सड़कों का कतरा पी गए। जब रेल मंत्री, अभी रेल की चर्चा हो रही थी कि रेल में एसी बोगी में गरीब हो, अरे आपने तो गरीबों का जमीन खा लिया, जमीनों का गरीबों का जमीन खा लिया आप लोगों ने।
हिंदुत्व की बात करते हैं ये, है ना। अब बीफ और बीफ बीफ सप्लायर से चंदा लेते हैं। अरे आप बोलिए ना, अपनी बात कीजिए।
राष्ट्रीय जनता दल, दीपक जी मैं आपके चैनल पर स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि राष्ट्रीय जनता दल अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही है।
नरेंद्र मोदी जी चंदा चोर हैं, बीफ कंपनी से चंदा लेते हैं, ये बात बताइए ना। आप हिंदुत्व की बात करते हैं, बीफ कंपनी से चंदा लेते हैं, चंदा चोरी वाला भी बात बताइए।
राष्ट्रीय जनता दल का कोई अस्तित्व अब बचने वाला नहीं है।
नहीं नहीं
इलेक्ट्रल बॉन्ड पे भी आप बात
देश
प्रभात जी
कीजिए।
की जनता
नहीं नहीं,
एक सेकंड,
ने
इलेक्ट्रल
मधु जी, मधु
यह मन
बॉन्ड पे भी बात कर लीजिए आप,
जी, मधु जी एक सेकंड,
बना लिया है,
इलेक्ट्रल बॉन्ड पे भी बात कर लीजिए आप।
ठीक है मधु जी एक सेकंड। प्रभात जी, क्या इसलिए अस्तित्व की लड़ाई क्योंकि प्रधानमंत्री कहकर गए हैं कि जेल का रास्ता नाप लें?
निश्चित तौर पर ये जेल और बेल वाली पार्टी है। आज आज लालू यादव लालू यादव
नहीं तो यही तो आरोप आप पर लगातार आया ना कि आप एजेंसियों का दुरुपयोग कर विरोधियों को खत्म कर रहे हैं, उन्हें जेल में डाल रहे हैं।
आप देख, अच्छा हाँ, उनकी जब गिरफ्तारी हुई तो क्या उस समय भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी क्या केंद्र में? ये इन लोग को, ये लालू यादव तो रजिस्टर्ड अपराधी हैं, ये इन्होंने गरीबों का जमीन हड़प लिया, लैंड फॉर जॉब में ये जेल में गए, ये चारा घोटाला में जेल में गए।
एक बात बताइए, इतने लोग आपका पैसा लेकर के देश से बाहर भाग गए, आपके सहयोग के बिना भाग गए। अरे यहाँ से दिल्ली जाना बहुत मुश्किल होता है फ्लाइट से, और आपका देश छोड़ के आपके लोग भाग जाते हैं।
आप इनके अलावा
नीरव मोदी कौन थे?
अरे आप बिहार की बात कीजिए ना, बिहार को आप लोगों ने कहाँ धकेल दिया, रसातल में धकेल दिया।
मोहिल चौकसी कौन थे? अरे भाई पूरा तो आप यही ना बात है, यही ना बात है। जब आप पे आए तो बिहार की बात कीजिए, है ना, है ना, सृजन घोटाला की बात कीजिए।
आज आज आप देखिए कि सारण में क्या हुआ। ये तो वही, ये तो ईवीएम लूटने वाले लोग हैं, ये तो ये तो बूथ कैप्चरिंग वाली पार्टी, अभी तक तो बूथ कैप्चर करके 1990 से 2005 तक सरकार में बने रहे।
मैं हम कह रहे हैं आपको बताते हैं ना, मुजफ्फरपुर के बेटियों की बात कीजिए, आप ही का रीजन, आप ही का सरकार था ना। नहीं नहीं, आप बताइए ना, आप बताइए ना, आप बताइए ना कि मुजफ्फरपुर के बेटियों के साथ
आज जब जनता जागरूक हो गई
चलिए
जो
तो इनको बूथ
ठीक है,
हुआ वो कौन किस सरकार में
पर से खदेड़ने का
ठीक है मधु
हुआ?
काम रोहिणी आचार्य को किया गया।
जी, प्रभात जी, ठीक है, ठीक है
मुजफ्फरपुर के बेटियों के साथ वो बिहारी की बात
अरे
मधु जी,
करते हैं हमसे।
कितना
प्रभात जी,
मुजफ्फर के नहीं, मुजफ्फरपुर के बेटियों की बात बताइए,
नरसंहार कराया इसका तो जवाब दे, कितना
चलिए ठीक है,
सृजन घोटाला की बात
बलात्कार कराया इसका तो जवाब दे,
सभी बेटियों
कीजिए, है ना,
कितना
बहनों माओ की बात हो रही
इलेक्ट्रल बॉन्ड की
हत्याएं कराई गई उसके तो
है और सभी
बात कीजिए,
जवाब दे।
ये दावा कर रहे हैं।
अरे राष्ट्रीय जनता दल को
इलेक्ट्रल बॉन्ड की बात कीजिए। अरे आप तो
ठीक है
कोई हक है क्या
तरीपार है आपके, है
प्रभात जी, मधु जी, ठीक है,
बिहार की जनता का बात करने का?
ना, गृह मंत्री भी तरीपार हुए थे, उनकी बात आप नहीं
हम फिर आएंगे आपके पास,
राष्ट्रीय जनता दल का कोई
करते हैं, है
ठीक है,
वजूद नहीं बचा।
ना, आप नहीं करते हैं, आप नहीं बोलते हैं।
पिछले बार भी शून्य थे, इस बार भी शून्य पे आउट होंगे, पूरे शून्य होंगे।
आप बोलिए कि आपके गृह मंत्री तरीपार है कि नहीं है,
चलिए ठीक है
ये इनको गोल मिलेगा,
तरीपार है कि नहीं आपके गृह मंत्री?
प्रभात जी, प्रभात जी अभी पूरा अवसर मिला था आपके नेताओं ने सब कुछ,
गोल चार जून को गोल, चार जून को गोल,
नहीं नहीं, आप बताइए
ठीक है, वो चार जून
चार जून को
ना।
को पता चलेगा।
गोल।
मधु जी ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है मधु जी, हम आपके पास फिर से आएंगे।
जी जी बिल्कुल, आपके तरीपार है ना, आपके बताइए ना आप।
कमलेश जी, अगर अभी की स्थिति की बात करें तो उसकी तुलना के लिए कोई धरातल तो चाहिए ना। आपने भी शुरू किया तो नौ से किस तरह की स्थिति बनती आई है, फिर चौदह में क्या स्थिति बनी और फिर आगे क्या स्थितियां बनती गई, ये तुलनात्मक के लिए कुछ आधार तो चाहिए। तो जब वो आधार बीजेपी वाले बता रहे हैं तो फिर उससे इतनी समस्या क्यों है, उससे इतनी तिलमिलाहट क्यों है?
ये दीपक जी, दीपक जी मैं कुछ पॉइंट में बातें रख रहा हूँ, क्योंकि समय की भी अपनी सीमा है और सबको अपनी बात रखनी चाहिए, रख रहे हैं लोग।
जी बिल्कुल।
पहली बात तो कि मोदी जी की गारंटी को आम जनमानस ने जुमले की गारंटी के रूप में एक्सेप्ट किया है। दूसरी बात कि यही नीतीश कुमार जी हैं, जब 2020 का चुनाव महागठबंधन लड़ रही थी बिहार विधानसभा का, और तेजस्वी यादव ने कहा कि हम 10 लाख लोगों को रोजगार देंगे, तो नीतीश कुमार ने क्या न कहा, उन शब्दों का इस्तेमाल करना चैनल पर अनुचित होगा, उस भाषा का इस्तेमाल न करना चाहिए। और जब तेजस्वी यादव सत्ता में आए 17 महीने में, 17 साल बनाम 17 महीना हो गया।
अरे कैबिनेट का मुखिया तेज, कैबिनेट का मुखिया कौन होता है?
और बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, आप बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत।
मुख्यमंत्री होते हैं। ये तो बाप चारा चोर बेटा कैबिनेट चोर है, किसी और के नौकरी के दिए हुआ अपने बनाम कर रहे हैं। अरे छह छह मंत्रालय रखा है, कितना नौकरियां दिए?
मैं आपके, आपके बात के समय में, आपके बात के समय नहीं बोल रहा था आपके, आप बोलिए, बिल्कुल आप बोलिए, आप बोलिए, इनको पूरा समय दे दीजिए बोलने के लिए।
आज राष्ट्रीय जनता दल के शिक्षा मंत्री थे, ये तो बताएं उनको फुर्सत था क्या रामचरितमानस का पाठ फाड़ने से और सनातन धर्म को गाली देने से? अरे छह छह मंत्रालय रख के एक भी काम नहीं किया।
आप आपके, आपके बोल, आपके बोलने के समय में मैंने कुछ नहीं कहा, और यहाँ बोलने से आपकी पार्टी में आपको कोई परमवीर चक्र नहीं मिल जाएगा। बात को रखने दीजिए, अपनी बात जब टाइम आए आप भी अपनी बात रखें, मैंने आपको कोई डिस्टर्ब नहीं किया। <clears throat> बात नंबर दो, 17 महीने में महागठबंधन की सरकार ने 5 लाख नौकरी देकर के इस बात को साबित किया, जनता के बीच में एक क्रेडिट बनी कि सचमुच में सरकार बनेगी तो यह नौकरी देगी। इसलिए आज जब महागठ INDIAlliance के लोग यह बात कर रहे हैं कि हम 30 लाख जो सरकारी पद खाली पड़े हुए उसको हम देंगे और करोड़ों नौजवानों को रोजगार देंगे, तो देश की जनता इस पर भरोसा कर रही है कि जिन लोगों ने दिया है वो बिल्कुल करके दिखा देंगे।
आते हैं प्रभात जी।
तीसरा पॉइंट मैं कहना चाहता हूं कि ये जो बात कर रहे हैं भाजपा के हमारे मित्र जो बात कर रहे हैं जनसंहारों के बारे में, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, बाथे बथानी मियाँपुर नहीं चलेगा यह दस्तूर, इस नारे के साथ जब भाकपा माले ने बिहार विधानसभा का घेराव किया था और अमीर दास आयोग का गठन हुआ था, अमीर दास आयोग के गठन में जब पूरी जांच रिपोर्ट सामने आने वाली थी, जिसमें भाजपा, जदयू, लोजपा के अनेक नेता के गर्दन में फांसी का फंदा लगा हुआ था, तो यही नीतीश कुमार जो विकास पुरुष अपने आप को कहते हैं, इन्होंने उन उन मजलूमों को, गरीबों को न्याय मिले उसके बजाय उन्होंने क्या किया, अमीर दास आयोग को भंग करके जिन कातिलों के बारे में, जनसंहार के बारे में आप बात कर रहे हैं, उन कातिलों को रक्षा करने का महापाप, महाकुकृत करने का काम किया है।
लेकिन कमलेश जी, श्रेय तो नीतीश कुमार लेते हैं कि हमने बिहार में वो खूनी खराबे को शांत किया, वो स्थिति दूर हुई।
इसलिए इसलिए बिल्कुल नहीं, नीति, नि, बिल्कुल नहीं। मैं मैं आपसे कहना चाहता हूं नीतीश कुमार जी, आप आप जो है एक भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर चलने वाले नहीं, आप महज एक मोहरा हैं और आप पर कौन भरोसा करेगा।
प्रभात जी आते हैं।
बिहार में जैसे माना जाता है कि अगर आप कहें कि शहीद आजम तो लोग मान लेते हैं शहीद आजम भगत सिंह, नेताजी की बात होती है तो लोग कहते हैं सुभाष चंद्र बोस, लौह पुरुष की बात होती है तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगर देश की राजनीति में अगर कोई पलटू राम की बात आएगी तो है नीतीश कुमार। नीतीश कुमार का कौन भरोसा है?
भाकपा माले को क्या कहेगा? देशद्रोही।
नीतीश कुमार को कौन
नहीं नहीं,
भाकपा माले को क्या कहेगा?
भरोसा है?
चलिए
देशद्रोही।
नीतीश कुमार को पर क्या भरोसा किया सकता है?
कमलेश जी, आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि जनता पलटी मारे और इस बार सत्ता पलटे।
बिल्कुल नहीं। देश की जनता सबक सिखाएगी और इस बार नीतीश कुमार सत्ता से बाहर होंगे।
भाकपा माले के मैनिफेस्टो में क्या है?
प्रबल रेवन्ना को, प्रबल रेवन्ना को संरक्षण देने वाले, बृजभूषण शरण सिंह को संरक्षण देने वाले, जिनका बेटा ने कल ही दो लोगों को कार से रौंद दिया, आप कैसे बात करेंगे?
भाकपा माले के मैनिफेस्टो में क्या है ये भी लोग को बताइए ना।
इसलिए इस बार मोदी जी का लुटिया डूब गया है, खटिया खड़ी हो गई है, सत्ता से जा रहे हैं। और एक बात मैं कह दे रहा हूं इस चैनल के माध्यम से, इस चैनल के माध्यम से कह
चलिए, ये चार तारीख को
चार जून को आरजेडी तीन सौ सीट ले आएगी बिहार में।
रहा हूं, जब जब ये जब ये कहते हैं मोदी जी की झोला उठाऊंगा चल दूंगा, बिल्कुल नहीं जाने देंगे। हर हर जो है हवाई अड्डे पर बैठा देंगे और झोला चेक करेंगे, ये झोला लेकर के है आदमी कहाँ भागा जा रहा है। ये
प्रभात जी एकदम संक्षेप में, अब समय नहीं है, बस तीस सेकंड।
माले के प्रवक्ता भाई साहब को यह भी बताना चाहिए कि इस बार भाकपा माले ने अपने मैनिफेस्टो में क्या दिया कि हमारी सरकार आएगी तो परमाणु बम को हम समुद्र में डाल देंगे। तो जो अरे आप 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 गूगल पे चेक कीजिए ना, आप लोग लिखते
अरे कहाँ पढ़ लिए हैं आप? अरे लिखते पढ़ते नहीं आप, अरे लिखते पढ़ते नहीं हैं आप,
चलिए बहरहाल
आप नहीं पढ़ते हैं।
पता नहीं आप लोग को,
वक्त खत्म हो गया है,
आप ये लोग चोर दरवाजे से
आप लोग को व्हाट्सएप, अरे अब
ठीक है
सरकार में अभी
आपको व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी
कमलेश जी, ठीक है,
पालीगंज की
में पढ़े हुए लोग हैं,
हो गया,
बात कर रहे थे,
अरे व्हाट्सएप
समय खत्म
पालीगंज में विधायक
यूनिवर्सिटी की बात करते
हो गया,
कौन है?
हैं,
समय खत्म हो
भाकपा माले का
बिल्कुल नहीं पढ़े लिखे हैं,
गया, अब आवाज, अब आवाज नहीं जाएगी, अब आवाज नहीं जाएगी,
विधायक है। और नाला किसने बनाया नहर को? भाकपा माले के विधायक
बिल्कुल नहीं,
समय खत्म हो गया।
ने बनाया।
बिल्कुल
बहुत बहुत
अरे
नहीं, आप गलत
धन्यवाद
भाकपा आरजेडी
बोल रहे हैं,
मधु मंजरी जी, कमलेश शर्मा जी, प्रभात मालाकार जी, अपना समय देने के लिए,
गठबंधन के लोगों को बात करने का हक है क्या बिहार के बारे में?
बिल्कुल गलत बोल रहे हैं आप,
जो देश के नीति के खिलाफ चलते,
इस चर्चा में शामिल होने के लिए आप तीनों का
बिल्कुल गलत बोल रहे हैं आप,
देश को डुबोने का
बहुत बहुत धन्यवाद।
गलत
संकल्प लेके चलते
ठीक है
बोल रहे हैं आप।
हैं, जनता उसका जवाब देगी।
प्रभात जी हो गया, कमलेश जी हो गया, हो गया प्रभात जी, समय खत्म हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद आप तीनों का चर्चा में शामिल होने के लिए, अपना समय देने के लिए। तो चार तारीख को जनता का फैसला सार्वजनिक हो जाएगा, एक तारीख को आखिरी चरण का मतदान है। तो जाते जाते हम एक बार फिर जरूर अपील करेंगे तमाम मतदाताओं से, बिहार के उन आठ सीटों के साथ साथ देश भर के सत्तावन सीटों पर जो मतदान के लिए हैं योग्य सक्षम, अपने मताधिकार का प्रयोग करने केंद्र पर जरूर जाएं, लोकतंत्र को मजबूत बनाने में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। अगले एपिसोड में एक और सवाल के साथ हम फिर लौटेंगे और कल शाम साढ़े पांच बजे से kashish news पर सबसे सटीक और सबसे दिलचस्प एग्जिट पोल देखना ना भूलें। एक और सवाल के साथ हम अगले एपिसोड में फिर हाजिर रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए kashish news.